नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप और आप देख रहे हैं Railway Gyan. दोस्तों, ट्रेन में सफ़र करने के दौरान आपने Railway track पर बिछे गिट्टियों को तो ज़रूर देखा होगा। आखिरकार ये गिट्टियाँ क्यों बिछाई जाती है और इनका क्या यूज होता है, तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आखिरकार ये पटरियों के बीच में क्यों बिछाए जाते हैं। ट्रैक या पटरियाँ, ट्रैक आप सभी लोग जानते हैं, लोहे की वह लाइन जिस पर ट्रेन आसानी से दौड़ती है उसको ट्रैक या फिर हम लोग पटरियों के नाम से बुलाते हैं। स्लीपर कंक्रीट या लकड़ी के ब्लॉक्स जो पटरियों को आपस में जोड़े रहते हैं उनको स्लीपर कहते हैं। पहले लकड़ी के स्लीपर चलते थे, अब सीमेंट के स्लीपर आने लगे हैं। ballast या गिट्टी का पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े जो पटरियों के बीच में बिछाए जाते हैं उनको गिट्टी या ballast के नाम से हम लोग बुलाते हैं। ये पत्थर के टुकड़े नोकीले होते हैं और ट्रेन के पटरियों के बीच में रखे गिट्टियां ट्रेन के भार को आसानी से सह लेते हैं। जी हाँ, दूसरी समस्या यह है, दूसरी समस्या जो कि गिट्टी हल करती है। गिट्टियां स्लीपर को अपनी जगह पर जमाए रखता है, मतलब कि उनको खिसकने नहीं देता है। स्लीपर के बीच में दूरी हमेशा बनी रहे, ये जो है गिट्टी गिट्टियों के ही माध्यम से होता है। स्लीपर का काम ट्रेन की पटरी को पकड़े रखना होता है। स्लीपर में गिट्टियां बिछाई होने से स्लीपर अपनी जगह से खिसकते नहीं हैं और पटरियों को टेढ़ी होने से भी बचाते हैं। तीसरी समस्या जो गिट्टियां हल करती है, अगर पटरियों के बीच में खाली जगह रह जाए तो बारिश के टाइम पटरियों के बीच में काफ़ी पानी जमा हो जाएगा, जिससे पटरियों में जंग या पटरियां कमज़ोर हो जाएंगी। पटरियों के बीच में गिट्टियां बिछाई होने से पानी का रिसाव सीधे ज़मीन के अंदर तक हो जाता है और पानी ट्रैक पर नहीं जमा होता है या नहीं रुकता है। गिट्टियां ट्रैक पर छोटे बड़े पौधों को भी रोकने से बचाती है। अगर ट्रेन अगर किसी शहर से होकर के गुजर रही है, किसी बड़े शहर से होकर के गुजर रही है, तो जो उसमें जो वाइब्रेशन होता है उसको भी कंट्रोल करने के लिए जो है गिट्टियाँ क्या करती है कि उसको कंट्रोल करती हैं। तो I hope कि ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और छोटी सी ऐसी ही जानकारी में, तब तक के लिए धन्यवाद।